नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है fireboltt rock smartwatch जो हाल ही में लॉन्च हुई है फ्लिपकार्ट पे और आपको मिलती है टू फोर डबल नाइन में। हालांकि इसकी प्राइस कम ज्यादा हो सकती है, लेकिन अगर आपको स्मार्ट वॉच two seven double nine या उसके अंदर मिलती है तो काफी बढ़िया डील है। यह है एक कॉलिंग स्मार्ट वॉच और इसमें है 1.3 इंच का AMOLED display 550 nits peak brightness के साथ। इसके अलावा इसमें है heart rate and S P two sensor, 110 plus workout mode, music and camera control, A I voice assistant, multiple watch faces, smart notification, password protection और ये है I P sixty eight water and dust resistant, मतलब कि आप इसे पानी में डेढ़ मीटर गहराई तक आधे घंटे के लिए यूज कर पाओगे। तो इस तरीके से आपको मिलती है स्मार्ट वॉच बॉक्स में, जो स्ट्रैप से आपको इंसर्ट करना है और आपको इंसर्ट करने के लिए मिलते हैं चार पिंस। ये है लॉकिंग मैकेनिज्म के लिए। तो ये है इसका अपराइट पोजीशन। आपको जो बकल वाला स्ट्रैप से उससे इंसर्ट करना है ऊपर में, इस तरीके से इंसर्ट कीजिए। ये हो चुका है इंसर्ट। अब इसे लॉक करने के लिए आपको इन पिन का यूज करना है। तो पिन में है दो साइड, ये है स्लॉट वाली साइड और ये है फ्लैट साइड। तो स्लॉट जिसमें है उसे आपको चार्जिंग पिन के साइड रखना है। तो इस साइड को हम रखेंगे चार्जिंग पिन के साइड यहाँ पे। तो आपको इन पिन को होल में करना है इंसर्ट इस तरीके से, और फिर हो जाने के बाद प्रेस कीजिए। ये हो चुका है लॉक, मतलब कि जो Straps है अब लॉक हो चुके हैं। इस तरीके से लॉक होगा। दोनों Straps इंसर्ट हो चुके हैं। अगर आपको इन Straps को कभी भी रिमूव करना हुआ तो सबसे पहले आपको इन पिन को रिमूव करना पड़ेगा। पिन को रिमूव करने के लिए आपको इस तरीके से इसे पुल करना है, पिन को बाहर करना है और ये निकल जाएगी पिन। ये रही पिन, और आप फिर इस तरीके से इसे पुल कर सकते हो। इंसर्ट करने के लिए करनी है सेम प्रोसीजर जो हमने पहले की थी। तो जो स्मार्ट वॉच है काफी बढ़िया लगती है क्योंकि इसमें आपको कर्व ग्लास मिलता है राउंड डायल के साथ। और यहाँ पे देखोगे आप तो जो पूरी बॉडी है मेटालिक है, जिंक एलोय का केस यूज किया गया है। और यहाँ पे आपको मिलते हैं दो मेटल बटन्स और ये है क्राउन बटन जिसे आप प्रेस भी कर सकते हो और इसे रोटेट भी कर सकते हो। बिल्ड क्वालिटी इसकी सॉलिड और स्टडी है। स्ट्रैप जो है सिलिकॉन के है, 22 mm के, अच्छी क्वालिटी के है। और यहाँ पे आपको मिलता है बकल क्लैप्स। और ये जो स्ट्रैप से आपको इस तरीके से इसे करना है लॉक। आपको पहले तो पिन को यहाँ पे करना है अटैच और फिर इस स्ट्रैप को नीचे की ओर डालना है अंदर यहाँ पे। इस तरीके से आप इसे पहन सकते हो। बैक की बात करेंगे तो बैक में है four pin charging slot, S P two and heart rate sensor, ये है माइक और यहाँ पे है स्पीकर। बात करते हैं बैटरी और चार्जिंग की, तो आपको इस तरीके से अटैच करके इसे चार्ज करना है। इसमें है टू सिक्सटी एम एच की बैटरी। इसे फुल चार्ज करने के लिए आपको लगेंगे टू आवर, आपको मिलेगा सेवन डेज का बैटरी बैकअप। लेकिन अगर आप कॉलिंग का यूज करोगे तो आपको मिलेगा टू डेज का बैटरी बैकअप। और अगर आप कॉलिंग प्लस एओडी का यूज करोगे तो आपको मिलेगा वन डे का बैटरी बैकअप। चार्जिंग करने के लिए आप पांच वाट या दस वाट का चार्जिंग अडाप्टर यूज कर सकते हो। जितना स्लो चार्जर आप यूज करोगे उतना बेहतर होता है स्मार्ट वॉच की बैटरी लाइफ के लिए लॉन्ग रन में। या आप अपने पीसी या लैपटॉप में जो यूएसबी पोर्ट होता है उससे भी चार्जिंग कर सकते हो। इस स्मार्ट वॉच को फर्स्ट टाइम यूज करने से पहले आपको इसे फुल चार्ज करना है ताकि आपको फर्स्ट टाइम से ही अच्छा बैटरी बैकअप मिले। तो मैंने इसे फुल चार्ज कर लिया है, मैं करूंगा इसे स्विच ऑन।
तो आपको क्राउन बटन पे लॉन्ग प्रेस करना है। तो जो स्मार्ट वॉच है स्विच ऑन हो चुकी है। अब हम करेंगे इसकी पेयरिंग अपने स्मार्टफोन के साथ। इस स्मार्ट वॉच को अपने फोन के साथ पेयर करने के लिए आपको अपने फोन में प्ले स्टोर में जाकर इसे आपको डाउनलोड करना, जिसका नाम है ऑन वेयर प्रो। तो ऑन वेयर प्रो को डाउनलोड कीजिए। आपको इसे करना है ओपन। रीजन आपका इंडिया होना चाहिए। नेक्स्ट पे टैप कीजिए, स्वाइप कीजिए, स्टार्ट यूजिंग, अलाउ कीजिए, क्लोज कीजिए इसे। आप यहाँ से अपनी प्रोफाइल फोटो, अपना यूजर नेम सेट कर सकते हो। इसके अलावा Unit आपको मेट्रिक रखना है। जेंडर आप अपना चेंज कर सकते हो, मेल या फीमेल। आपकी बर्थडे आपको सेट करनी है इस तरीके से। फिर आपकी हाइट सेंटीमीटर में, आपका वेट केजी में। फिर आपको करना है नेक्स्ट। फिर आपको करना है सर्च डिवाइस। आपकी वॉच होनी चाहिए स्विच ऑन। हम करेंगे search. While using the app पे टैप कीजिए, अलाउ, फिर से सर्च पे टैप कीजिए। यहाँ पे आपको शो करेगा फायर बोल्ट 108। आपको इस पे टैप करना है। आपकी वॉच में टिक पे टैप कीजिए। पेयरिंग सक्सेसफुल हो चुकी है। फिर आपको करना है पेयर पे टैप, मतलब कि हमने कॉल के फीचर को ऑन कर लिया है। अब आप अपनी वॉच में भी कॉल को रिसीव कर पाओगे। आपको करना है अलाउ और करिए स्टार्ट एक्सपीरियंस। परमिशन को अलाउ कीजिए ताकि जो कॉल से वो शो करे आपकी वॉच में Contacts के नाम के साथ। तो सबसे पहले हम करेंगे डिवाइस का Setup. तो आपको जाना है मी के टैब में, आपको एस पे टैप करना है, ओके कीजिए, नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए, ओके कीजिए, go to open, on wear pro को ऑन कीजिए, अलाउ कीजिए, बैक जाइए। अब इनमें से आपको कौन कौन से ऐप्स की नोटिफिकेशन रिसीव करनी है आपकी वॉच में, आपको उन ऐप्स को ऑन करना है इस तरीके से, जैसे जीमेल, व्हाट्सएप, ट्विटर, इंस्टाग्राम। अगर आपको आपके फोन के सभी ऐप्स को देखना हुआ तो आपको मोर Reminder पे टैप करना है। तो आपके फोन के सभी ऐप्स यहाँ पे शो करेंगे। अब इनमें से आपको कौन कौन से ऐप्स की नोटिफिकेशन रिसीव करनी है आपकी वॉच में, आपको उन्हें ऑन करना है। तो मैंने अपने चुनिंदा ऐप्स को ऑन कर लिया है। बैक जाइए। सबसे पहले आपको वॉच के आइकन पे टैप करना है। आप यहाँ से Update को चेक कर सकते हो, आपको Update पे टैप करना है। अगर Update अवेलेबल होगा तो यहाँ से आप उसे डाउनलोड भी कर पाओगे। हालांकि अब है लेटेस्ट वर्जन। Unit में आपको चेक करना है, यहाँ पे होना चाहिए मेट्रिक और यहाँ पे केजी, किलोमीटर, डिग्री सेल्सियस ये होना चाहिए। इसके बाद है Time Format. आपकी वॉच में कौन से फॉर्मेट में टाइम को शो करना है तो आप यहाँ से सेट कर सकते हो। तो आप यहाँ पे कर सकते हो ट्वेल्व आवर या फिर ट्वेंटी फोर आवर। मैं करूंगा ट्वेल्व आवर सेव। ये है फैक्ट्री रीसेट करने का ऑप्शन और ये है अनबाइंड डिवाइस। तो अगर आप करोगे अनबाइंड तो आपकी वॉच आपके फोन के साथ हो जाएगी डिस्कनेक्ट। फिर अगर आपको दोबारा अपनी वॉच को यूज करना हुआ तो आपको पहले से पेयर करना पड़ेगा आपके वॉच को आपके फोन के साथ। ये है More Sports, मतलब कि वर्कआउट को ऐड करने का ऑप्शन। तो यहाँ पे आपको मिलेंगे सौ से भी ज्यादा वर्कआउट के लिए ऑप्शंस। हालांकि आपकी वॉच में एक साथ शो करेंगे केवल 21 वर्कआउट मोड। पहले से 20 ऐड किए गए हैं तो आप जो लास्ट वाला है बस उसे ही ऐड या रिप्लेस कर सकते हो। तो मान लेते मुझे ऐड करना है, यहाँ से कैटेगरी है अलग अलग, जैसे कि बॉल में अगर मैं जाऊंगा तो क्रिकेट को ऐड करना है, क्रिकेट सिंक्रोनाइज कीजिए।
आप एट ए टाइम एक ही कर सकते हो। तो आप अगर चाहोगे वर्कआउट मोड में तो आप देखोगे यहाँ पे नीचे आपको मिलेगा अब क्रिकेट का नया ऑप्शन, ये रहा क्रिकेट। और अगर मैं अब इसके प्लेस पे करूंगा हॉकी सिंक्रोनाइज तो आप देखोगे क्रिकेट के प्लेस पे अब आ जाएगा हॉकी। इस तरीके से आप लास्ट वाला ही ऐड या रिप्लेस कर पाओगे। आगे डायल सेंटर मतलब कि वॉच फेस को डाउनलोड करके अप्लाई करने का ऑप्शन, तो आपको इस पे टैप करना है। तो यहाँ पे आपको मिलते हैं अलग अलग कैटेगरी, जैसे कि simple, digit simple, digital data, pointer simple, pointer, classic, holiday. तो यहाँ पे आपको मिलते हैं टोटल 100 प्लस वॉच फेसेस। अगर आपको किसी भी वॉच फेस को डाउनलोड करना हुआ तो आपको उस कैटेगरी को सबसे पहले ओपन करना है, फिर आपको जिससे डाउनलोड करना है उस पर टैप कीजिए इस तरीके से सिंग डायल। इस तरीके से आप किसी भी वॉच फेस को डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हो। जो वॉच फेस है अप्लाई हो चुका है, आप देख सकते हो। तो मैंने डाउनलोड किया है एक ऐसा वॉच फेस जिसमें बैटरी लेवल भी शो करता है। तो ये रहा बैटरी लेवल। अगर आपको अपनी खुद की फोटो सेट करनी हुई तो आप वो भी कर सकते हो। आपको ऊपर में मिलेगा कस्टम डायल का ऑप्शन, आपको इस पर टैप करना है। फिर टाइम को डिस्प्ले करने के लिए आपको मिलते हैं चार स्टाइल, तो स्टाइल पे टैप कीजिए। ये है ए, बी मतलब ब्लैक में होगा, सी इस तरीके से येलो में, और डी मतलब कि ग्रीन में। आपको जो चूज करनी है सेट कीजिए, सेव। बैकग्राउंड पिक्चर पे टैप कीजिए, गैलरी को ओपन कीजिए, अलाउ कीजिए। आपको जिस फोटो को सेट करना है आपको उस फोटो पे टैप करना है। मुझे सेट करनी है ये फोटो, तो मैं इस पे टैप करूंगा। आप इसकी पोजीशन सेट कर सकते हो अपने हिसाब से, ऊपर नीचे या लेफ्ट राइट। मैं करूंगा इसे इस तरीके से नीचे। फिर आपको करना है टिक पे टैप। टाइम को आपको कहाँ पे शो करना है तो अभी है टॉप में, फिर आप बॉटम भी कर सकते हो, नीचे लेफ्ट भी कर सकते हो और राइट भी कर सकते हो। मैं करूंगा टॉप में सेव। और अगर आपको वॉच फेस को पहले की तरह करना हुआ तो आपको करना है रिस्टोर, लेकिन अब मैं करूंगा इसे सेव, तो करिए सिंक डायल। तो इस तरीके से आप अपने किसी भी फोटो को सेट कर सकते हो वॉच फेस पे। तो जो फोटो है सेट हो चुकी है, आप देख सकते हो। आप अपनी वॉच में एक साथ फाइव वॉच फेस को प्लेस कर सकते हो। हालांकि पहले चार वॉच फेस फिक्स होते हैं, आप उन्हें चेंज नहीं कर सकते। जो लास्ट वाला होता है फिफ्थ वॉच फेस, वही चेंज होता है। वॉच फेस को आप अपनी वॉच से भी चेंज कर सकते हो। आपको वॉच फेस पे लॉन्ग टैप करना है और फिर ऐसे स्वाइप करना है इनके बीच में स्विच करने के लिए। जिसे सेट करना है आपको उस पर टैप करना है। आगे है कैमरा, तो इस पर टैप कीजिए। वाइल यूजिंग दी ऐप पे टैप कीजिए। आपके फोन में ओपन होगा कैमरा और आपकी वॉच में ओपन होगा शटर बटन। तो आप टैप करोगे तो आपके फोन में कैप्चर होगी फोटो। तो आप टैप करके या शेक करके फोटो कैप्चर कर पाओगे अपने फोन में। कैमरा को आप यहां से कर पाओगे रोटेट। आगे है नोटिफिकेशन जो हम पहले ही सेट कर चुके हैं। आगे है Call Reminder, तो अगर आप चाहते हो आपकी वॉच में कॉल शो करे तो आपको इसे ऑन करना है Call Reminder को, और यहाँ से आप अपने Contacts को ऐड कर पाओगे अपनी वॉच में। इस पर टैप कीजिए। आप यहाँ से मैक्सिमम दस Contacts को ऐड कर सकते हो अपनी वॉच में। प्लस के साइन पे टैप कीजिए। जिस कॉन्टैक्ट को आपको ऐड करना है उसके सामने स्टार होगा, आपको स्टार पे टैप करके उसे करना है सिलेक्ट इस तरीके से।
तो मैंने अपने 10 Contacts को ऐड कर लिया है। फिर आपको करना है सेव पे टैप। जिस ऑर्डर में ये Contacts यहाँ पे शो कर रहे हैं सेम उसी ऑर्डर में आपकी वॉच में भी शो करेंगे। हालांकि आप इन्हें थ्री बार पे लॉन्ग टैप करके ट्रैक करोगे तो इन्हें आप ऊपर नीचे भी कर सकते हो इस तरीके से। अगर इनमें से आपको किसी को रिमूव करना हुआ तो पेंसिल के आइकन पे टैप कीजिए, रिमूव करने के लिए उन्हें कीजिए सिलेक्ट और कीजिए डिलीट। अगर आपको सभी को करना है सेव तो फिर आपको जाना है बैक। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी कॉल आता है तो किस तरीके से शो करेगा आपकी वॉच में। तो कॉल आ चुका है, इस तरीके से आपको मिलेगा कॉल का Preview. कॉन्टैक्ट का नाम है, नंबर शो करेगा, आपकी वॉच करेगी वाइब्रेट और वॉच में हो रहा है रिंगटोन। अगर आप इस रिंगटोन को म्यूट करना चाहते हो तो आपको अपने फोन में वॉल्यूम अप या डाउन पे प्रेस करना है, रिंगटोन हो जाएगी म्यूट। आपको मिलेंगे दो ऑप्शंस, कॉल को कट करने का और इसे एक्सेप्ट करने का। और अगर आपने इसे एक्सेप्ट कर लिया तो आपको मिलेंगे अब यहाँ पे तीन ऑप्शंस। कॉल के वॉल्यूम को आप यहाँ से एडजस्ट कर पाओगे इस तरीके से। और फिर है माइक को म्यूट करने का ऑप्शन। तो अगर आप चाहते हो सामने वाले को आपकी आवाज ना जाए तो आपको इसे म्यूट करना है। और ये है कॉल को कट करने का ऑप्शन। हालांकि कॉल को स्विच करने का ऑप्शन नहीं है तो आपको फोन से ही करना पड़ेगा। जो बी का आइकन होता है उस पर टैप कीजिए। अब जो कॉल है ट्रांसफर हो चुका है फोन में। आप चाहते हो कॉल वापस जाए वॉच में तो आपको बी पे टैप करना है। इस तरीके से आप कॉल को स्विच कर सकते हो फोन के जरिए ही। आपका फोन अगर साइलेंट मोड पे होता है फिर भी आपके फोन में रिंगटोन बजेगी ही। तो अगर आप चाहते हो कॉल आने पे रिंगटोन ना बजे तो आपको अपने फोन में डीएनडी ऑन करना है। डीएनडी ऑन करोगे तो अब आपकी वॉच में कॉल आने पे रिंगटोन या वाइब्रेशन नहीं होगा। तो आपको मिलेगा इस तरीके से कॉल का Preview. रिंगटोन और वाइब्रेशन आपकी वॉच में नहीं होगा। अगर आप अपनी वॉच में कॉल को रिसीव नहीं करना चाहते तो आप कॉल के फीचर को ऑफ भी कर सकते हो। आपको होम पेज पे करना है स्वाइप राइट और यहाँ पे होगा कॉल का बटन, टैप कीजिए, कॉल ऑडियो को ऑफ कीजिए। अब अगर कोई भी कॉल आएगा तो आपकी वॉच में शो तो करेगा लेकिन आप उसे रिसीव नहीं कर पाओगे अपनी वॉच में। तो इस तरीके से आपको मिलेगा कॉल का Preview. आपको मिलेगा यहाँ पे केवल एक ही ऑप्शन इस कॉल को कट करने का। कॉन्टैक्ट का नाम है, नंबर शो करेगा और आपकी वॉच करेगी वाइब्रेट। आप यहाँ से इसे कर सकते हो कट। अगर आपको कॉल को रिसीव करना है अपनी वॉच में तो आपको कॉल ऑडियो को ऑन करना है। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी एसएमएस आता है तो किस तरीके से शो करेगा आपकी वॉच में। तो एसएमएस आ चुका है, इस तरीके से आपको मिलेगा एसएमएस का Preview. जब एसएमएस आएगा डिस्प्ले ऑन हो जाएगा और आपकी वॉच करेगी वाइब्रेट। अगर आपने एसएमएस को देखना मिस कर दिया तो आपको करना है होम पेज पे स्वाइप अप। ये रहा आपका एसएमएस, टैप करके आप उसे ओपन कर पाओगे। टाइम शो करेगा, कॉन्टैक्ट का नाम है, नंबर और यहाँ पे मैसेज का कंटेंट। और यहाँ पे आप देख पाओगे केवल तीन से चार लाइन। हिंदी फॉन्ट और इमोजी सपोर्ट नहीं करते और आप चाहो तो यहाँ से इसे डिलीट भी कर सकते हो। आप देखते हैं अगर आपको कोई भी व्हाट्सएप मैसेज आता है तो किस तरीके से शो करेगा आपकी वॉच में।
तो व्हाट्सएप भी आ चुका है। इस तरीके से आपको मिलेगा व्हाट्सएप का Preview. व्हाट्सएप आने पे भी डिस्प्ले ऑन होता है और वॉच करती वाइब्रेट। देखना मिस कर दिया तो कीजिए स्वाइप अप। ये रहा आपका व्हाट्सएप मैसेज। इस तरीके से आप रीड कर पाओगे तीन से चार लाइन। और यहाँ पे आप देख सकते हो अपने पिछले पंद्रह मैसेज को। अगर आपको सभी को एक साथ करना हो क्लियर तो यहाँ पे नीचे आपको मिलेगा क्लियर ऑल का बटन, सभी को एक साथ क्लियर करने के लिए। या फिर आप वन बाय वन भी कर सकते हो सभी को क्लियर। आपको ऐसे स्वाइप करना है और करना है डिलीट। आगे है Reminder Settings, तो इसमें सबसे पहले है सेडेंटरी Reminder. तो अगर आप एक घंटे के लिए बिना किसी एक्टिविटी के ऐसे ही बैठे हुए हो आइडली एक घंटे के दौरान, ना आप चले ना आप उठे, तो आपको हर घंटे आपकी वॉच में आएगा एक अलर्ट कि अब आपको चलना चाहिए, उठना चाहिए। तो अगर आप ऐसा चाहते हो तो आपको इसे करना है ऑन, आपको करना है सेव पे टैप। पानी पीने का Reminder भी आप ऐड कर पाओगे। आपको ड्रिंकिंग Reminder पे टैप करना है, इसे ऑन करना है। मैं चाहता हूँ हर दो घंटे पानी पीने का Reminder आए, तो मैं यहाँ पे सेट करूंगा 120 मिनट। तो मेरी वॉच में अब सुबह के आठ से लेकर रात के दस बजे तक हर दो घंटे आएगा पानी पीने का Reminder मेरी वॉच में। सेव कीजिए। अलार्म जो है आप अपनी वॉच से भी ऐड कर पाओगे, तो हम वॉच से ही ऐड करेंगे। इसके आगे है हेल्थ मॉनिटर, इस पर आप कीजिए। ये है ऑटोमेटिक हार्ट रेट मेजरमेंट। तो अगर आप इसे ऑन करोगे तो आपकी वॉच में हर 10 मिनट के बाद हार्ट रेट ऑटोमेटिक मेजर होता रहेगा। इसके अलावा ये है मोटर हार्ट रेट वार्निंग। तो अगर आपने इसे ऑन किया है और यहाँ पे अगर आपने सेट किया है 160, इसका मतलब होता है कि अगर आपका हार्ट रेट कभी भी 160 या उसके ऊपर जाता है तो आपकी वॉच में आएगा एक हार्ट रेट अलर्ट। लेकिन अगर आपको अपनी वॉच में बैटरी बैकअप बढ़िया चाहिए तो आपको इन्हें ऑफ करना है। मतलब कि अब आपकी वॉच में हार्ट रेट ऑटोमेटिक मेजर नहीं होगा, लेकिन आप जब चाहे तो अपनी वॉच में मैनुअली हार्ट रेट को कर पाओगे मेजर। सेव पे टैप कीजिए। आगे है Find Device. तो आप इस फीचर के जरिए अपनी वॉच को ढूंढ सकते हो। मान लो आपने अपनी वॉच को कहीं पर रख दिया है, आपको मिल नहीं रही है, तो ऐसे में अगर आप इस पर टैप करोगे तो आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑन हो जाएगा और आपकी वॉच करेगी वाइब्रेट तीन बार। हालांकि ये फीचर तभी काम करेगा जब आपकी वॉच आपके फोन के साथ कनेक्टेड होगी। ये है Background Permissions Settings. तो अगर आप चाहते हो आपकी वॉच आपके फोन के साथ बार बार डिस्कनेक्ट ना हो और ये जो ऐप है बैकग्राउंड में ठीक से वर्क करे, तो आपको करनी है दो चीजें। इसे आपको ओपन कीजिए रिसेंट ऐप में और ऐप आइकन पे टैप कीजिए। यहाँ पे होगा लॉक this app का ऑप्शन, आपको इस पे टैप करना है। आपका ऐप हो जाएगा लॉक। आपके फोन में हो सकता है लॉक का आइकन, आपको इस पर टैप करना है। इसके अलावा आपको जाना है ऐप इन्फो में, बैटरी में, और यहाँ पे आपको सेट करना है पहले पे अनरेस्ट्रिक्टेड पे। इस ऐप में आपका जो भी हेल्थ और एक्टिविटी डेटा है उससे अगर आप सिंक करना चाहते हो Google Fit के साथ, तो आपको जाना है मोर सेटिंग्स में और यहाँ पे होगा Google Fit, आपको इस पर टैप करके इसे करना है साइन इन। तो इस ऐप में आपका जो भी डेटा है जैसे कि steps, distance, calorie, heart rate, S P two sleep, ये सभी डेटा आप Google Fit में भी देख पाओगे अगर आप करोगे साइन इन। और अगर आप ऊपर में इस यूजर नेम पे टैप करोगे तो आप यहाँ से अपनी profile photo, user name, gender, height, weight, बर्थडे, इसके अलावा जो टारगेट है मतलब कि डेली गोल आप यहाँ से चेंज कर पाओगे। डेली आपको कितने स्टेप चलने हैं, कितना डिस्टेंस कवर करना है, कितनी कैलोरी बर्न करनी है, आप यहाँ से चेंज कर सकते हो जब चाहे तब इस तरीके से। और एंड में करिए सेव पे टैप सेव करने के लिए। अब बात करते हैं हेल्थ पेज की, मतलब कि होम पेज की, जहां पे आपको शो करेगा आपका आज का एक्टिविटी और वाइटल डेटा। तो ये है आज का डेटा, आज आप कितने स्टेप चले हो, कैलोरी, डिस्टेंस। इसके अलावा आप अपनी वॉच में जो भी वर्कआउट करोगे उसका डेटा अगर आपको देखना हुआ डिटेल में तो आपको इस पर टैप करना है। ऑल एक्सरसाइज रिकॉर्ड में टैप कीजिए, आपके सारे वर्कआउट यहाँ पे शो करेंगे डिटेल में। और अगर आप अपनी वॉच में आपका हार्ट रेट और एस पी टू करोगे मेजर तो उसका डेटा आपको यहाँ पे शो करेगा, आप टैप करके उन्हें चेक कर पाओगे इस तरीके से डिटेल में हार्ट रेट और ये है एस पी टू और ये है स्लीप डेटा। तो अगर आप चाहते हो आपकी वॉच में आपका स्लीप डेटा रिकॉर्ड हो तो आपको सोने के दौरान अपनी वॉच को पहने रखना है और आपकी वॉच में रिकॉर्ड होगा स्लीप डेटा और यहाँ पे शो करेगा कि आप कितने बजे सोए, कितना टाइम सोए और आपके अलग अलग स्लीप स्टेजेस और उसका टाइम यहाँ पे शो किया जाएगा। तो हमने इस ऐप के जरिए अपनी वॉच का Setup कंप्लीट कर लिया है। अब हम देखेंगे आपको वॉच को कैसे यूज करना है। इस वॉच में आपको मिलती है दो बटन्स, ऊपर में है पुश बटन्स, नीचे में है क्राउन बटन। दोनों का है एक कॉमन फंक्शन। तो आपकी वॉच में अगर डिस्प्ले ऑफ है तो उसे ऑन करने के लिए आप ऊपर में या फिर नीचे प्रेस कर सकते हो। दोनों बटन से आप डिस्प्ले को ऑन कर पाओगे। ऊपर वाले पुश बटन का है केवल एक यूनिक फंक्शन। तो डिस्प्ले अगर ऑन होता है, ऐसे में अगर आप इस पर प्रेस करोगे तो आप एक्सेस कर पाओगे वर्कआउट मोड को। ये है वर्कआउट मोड। आप चाहे किसी भी मेनू में हो, अगर आप ऊपर वाले बटन पे प्रेस करोगे तो आप एक्सेस कर पाओगे वर्कआउट मोड को इस तरीके से। अब बात करते हैं क्राउन बटन की। तो होम पेज पे होते हुए अगर आप इस पे प्रेस करोगे तो आप एक्सेस कर पाओगे मेन मेनू को। ये है मेन मेनू। मेनू को ओपन रखते हुए अगर आप इस पे डबल प्रेस करोगे तो आप जो मेनू स्टाइल है उसे चेंज कर पाओगे। आपको मिलते हैं चार मेनू स्टाइल। ये है स्टाइल वन, डबल प्रेस कीजिए इसे चेंज करने के लिए। Style two, style three, style four. और अगर आप किसी भी मेनू में एंटर करते हो, वहां से अगर आपको जाना हुआ डायरेक्ट होम पेज पे तो आपको इस पे प्रेस करना है डायरेक्ट होम पेज पे जाने के लिए। और अगर आप इस पे लॉन्ग प्रेस करोगे तो आपको मिलेगा स्विच ऑफ करने का ऑप्शन, आपको टिक पे टैप करना है स्विच ऑफ करने के लिए। अगर आप किसी भी मेनू में एंटर करते हो, वहां से अगर आपको जाना हुआ बैक स्टेप बाय स्टेप तो आपको ऐसे राइट स्वाइप करना है स्टेप बाय स्टेप बैक जाने के लिए। होम पेज पे होते हुए अगर आप इस पे करोगे रोटेट तो आप जो वॉच फेस है उसे कर पाओगे चेंज इस तरीके से। और अगर आप किसी भी मेनू में एंटर करते हो, वहां पे अगर आपको करना हुआ scroll up scroll down navigate करना हुआ ऊपर नीचे तो आपको इसे करना है रोटेट ऊपर नीचे करने के लिए इस तरीके से।
होम पेज पे अगर आप स्वाइप डाउन करोगे तो आपको मिलेगा Control Center, ऊपर में बैटरी लेवल और टाइम शो किया जाएगा। सबसे पहला टोगल है डीएनडी को ऑन ऑफ करने का, तो आप यहाँ पे वन टैप में डीएनडी को ऑन ऑफ कर पाओगे। डीएनडी को अगर आप ऑन करोगे तो आपकी वॉच में कोई भी कॉल्स या मैसेज नहीं आएंगे। इसके अलावा कोई भी साउंड या वाइब्रेशन प्ले नहीं होगा आपकी वॉच में। ये है ब्राइटनेस को एडजस्ट करने का टोगल, तो आप यहाँ पे माइनस प्लस के साइन पे टैप करके ब्राइटनेस को कर पाओगे एडजस्ट। ये है रेस्ट टू वेक का फीचर, तो आप यहाँ पे वन टैप में रेस्ट टू वेक के फीचर को ऑन ऑफ कर पाओगे। अगर ये ऑन है इसका मतलब होता क्या है, मान लेते हैं आपने अपनी वॉच को पहना हुआ है, अब आपको टाइम को देखना है, डिस्प्ले को ऑन करना पड़ेगा। उसके लिए आपको अपनी कलाई को ऊपर की ओर रेस करना है, ऐसे डिस्प्ले ऑन हो जाएगा। इसके बाद है अबाउट डिवाइस, तो इसमें आपको शो करेगा इस वॉच का मैक एड्रेस, फर्मवेयर वर्जन और यूआई वर्जन। और ये है सेटिंग्स, इसमें सबसे पहले है मेनू स्टाइल को चेंज करने का ऑप्शन, तो आप यहाँ से भी मेनू स्टाइल को चेंज कर पाओगे जो हम पहले ही देख चुके हैं। इसके बाद है वॉच फेस, तो आप यहाँ से भी वॉच फेस को चेंज कर सकते हो स्वाइप करके, जिसे सेट करना है उस पर टैप कीजिए। आप यहाँ से भी ब्राइटनेस को एडजस्ट कर पाओगे। यह है स्क्रीन ऑन, मतलब कि एओडी को कितने समय के लिए आपको ऑन रखना है। तो ये रहा पहले एओडी क्लॉक का ऑप्शन। तो अगर आप चाहते हो अपनी वॉच में ऑलवेज ऑन को यूज करना तो आपको करना है इसे ऑन। आपको मिलेंगे दो स्टाइल, डिजिटल और एनालॉग। मैं करूंगा पहले डिजिटल को, टिक पे टैप कीजिए। इससे क्या होगा, आपने यहाँ पे रखा हुआ है स्क्रीन ऑन में टाइम, मान लेते हैं पांच मिनट, मतलब कि अब मैं अगर एओडी को ऑन करूंगा तो अभी जो क्लॉक शो करेगी आपको ये पांच मिनट के लिए शो करेगी आपकी वॉच में। तो मैंने किया है डिजिटल क्लॉक को सिलेक्ट, तो इस तरीके से आपको एओडी शो करेगा, टाइम और डेट शो किया जाएगा। और ये ऐसे शो होगा जितना टाइम आपने सेट किया है स्क्रीन ऑन में। मैंने सेट किया है फाइव मिनट्स, तो ये पांच मिनट के लिए शो करेगा। तो आपको एओडी कितने समय के लिए ऑन रखना है आप यहाँ पे स्क्रीन ऑन में जाकर जो टाइम है उसे कर सकते हो एडजस्ट। मैक्सिमम है ट्वेंटी मिनट। एओडी में दूसरा स्टाइल है एनालॉग, तो अगर आप एनालॉग पे सेट करोगे तो आपको इस तरीके से मिलेगा एनालॉग एओडी, जहां पे आपको कुछ स्केल्स यहाँ पे शो करेंगे और बीच में शो करेंगे दो कांटे आवर और मिनट के लिए। आगे है स्क्रीन टाइम, मतलब कि डिस्प्ले कितने सेकंड के लिए ऑन रहना चाहिए। अब यहाँ पे सेट किया गया है फाइव सेकंड्स। तो मान लेते हैं आपकी वॉच में अगर डिस्प्ले ऑफ होता है, अगर आप उसे दोबारा ओपन करोगे या ऑन करोगे तो ये अब ऑन रहेगा फाइव सेकंड्स के लिए, उसे कहते हैं स्क्रीन टाइम। तो आप यहाँ पे इसे कर सकते हो मैक्सिमाइज, यहाँ पे ऑप्शन से मैक्सिमम ट्वेंटी फाइव सेकंड तक। मैं यहाँ पे सेट करूंगा फिफ्टीन सेकंड। फिर है रेस्ट टू वेक, मतलब कि अगर डिस्प्ले आपकी वॉच में ऑफ होता है तो अगर आप उसे रेस्ट टू वेक करके ऑन करोगे तो कितने सेकंड के लिए डिस्प्ले ऑन रहेगा, ये है उसका टाइमर। तो आप मिनिमम दो सेकंड से लेकर मैक्सिमम छह सेकंड तक सेट कर पाओगे। अब मैंने सेट किया मान लेते हैं थ्री सेकंड्स।
तो अगर मेरी वॉच में डिस्प्ले ऑफ होता है, डिस्प्ले ऑफ हो चुका है। अब अगर मैं इसे रेस्ट टू वेक करके ऑन करूंगा तो अब ये ऑन रहेगा तीन सेकंड के लिए। आप देखोगे अब ये रहेगा तीन सेकंड के लिए ऑन, बाद में ऑफ हो जाएगा। इसे कहते हैं रेस्ट वेक का टाइमर। फिर है बैटरी, तो इसमें आपको शो करेगा बैटरी लेवल और ये है पावर सेवर मोड को ऑन करने का फीचर। अगर आप इसे ऑन करोगे तो आपकी वॉच में सभी फंक्शंस ऑफ हो जाएंगे, केवल आपको शो करेगा टाइम और डेट इस तरीके से। ये है पावर सेवर मोड। कॉल का फीचर भी ऑफ हो जाएगा, आपको कोई भी अलर्ट शो नहीं करेगा। तो अगर आपको पावर सेवर मोड को ऑफ करना हुआ तो ऊपर वाले बटन पे आपको लॉन्ग प्रेस करना है तीन सेकंड के लिए। तो जब आपकी वॉच में बैटरी कम है या आपको बैटरी सेव करनी है आपकी वॉच में, तब आप इसका यूज कर सकते हो। यह है वाइब्रेशन इंटेंसिटी। तो अगर आपकी वॉच में कोई भी अलर्ट आता है तो वाइब्रेशन कितने लेवल पे चाहिए। अगर आपको वाइब्रेशन नहीं चाहिए तो ऑफ कीजिए। अगर आपको चाहिए हल्का सा वाइब्रेशन तो सॉफ्ट पे सेट कीजिए। अगर आपको चाहिए ज्यादा भारी वाइब्रेशन तो स्ट्रॉन्ग पे सेट कीजिए। लैंग्वेज को आपको इंग्लिश पे सेट करना है। क्यूआर कोड दिया गया है इसे आपको डाउनलोड करने के लिए, जो हम पहले ही डाउनलोड कर चुके हैं। इसके बाद है पासवर्ड, तो आप यहाँ से पासवर्ड को सेट कर पाओगे। टैप कीजिए, इसे ऑन कीजिए, पासवर्ड को सेट कीजिए, फिर से कंफर्म कीजिए। तो जब भी आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑफ होगा और अगर आपको अपनी वॉच को यूज करना हुआ तो ऑन करने के बाद आपको तुरंत पासवर्ड को एंटर करना पड़ेगा, तभी आप अपनी वॉच को यूज कर पाओगे। तो डिस्प्ले ऑफ हो चुका है। अब मैं इसे ऑन करूंगा तो मुझे अब एंटर करना पड़ेगा पासवर्ड इस वॉच को यूज करने के लिए। तो आप पासवर्ड में जाकर यहाँ से पासवर्ड को ऑन ऑफ भी कर सकते हो और यहाँ से अपने पासवर्ड को चेंज भी कर सकते हो। इसके बाद है सिस्टम इन्फो जो हम देख चुके हैं, और यहाँ पे आपको मिलेंगे दो सिस्टम मेनू इस वॉच को स्विच ऑफ करने के लिए और इसे रिसेट करने के लिए। होम पेज पे अगर आप स्वाइप लेफ्ट करोगे तो आपको मिलेंगे अलग अलग शॉर्टकट। सबसे पहले है एक्टिविटी पेज, मतलब कि आज के स्टेप्स, डिस्टेंस और कैलोरी एनर्जी। इसके बाद है हार्ट रेट को मेजर करने का ऑप्शन। इसके बाद है आपका स्लीप डेटा, और यहाँ पे आगे है प्लस का साइन, तो आप यहाँ पे जो शॉर्टकट्स है उन्हें ऐड कर पाओगे। आगे है तीन शॉर्टकट्स, तो वर्कआउट, वेदर, म्यूजिक, इन्हें ऐड करने के लिए प्लस के साइन पे टैप कीजिए। तो मैंने ऐड किया है वेदर, वर्कआउट और म्यूजिक को। तो आप देखोगे तो अब आपको यहाँ पे शो करेंगे और तीन एक्स्ट्रा शॉर्टकट वेदर के लिए, जहाँ पे अभी का वेदर कितना है शो करेगा। इसके आगे है वर्कआउट, तो यहाँ पे आपको मिलेंगे 21 वर्कआउट। 20 तो पहले से फिक्स होते हैं, जो आखिरी वाला होता है ट्वेंटी फर्स्ट, उसे आप चेंज कर पाओगे। अगर आपको इनमें से किसी को भी स्टार्ट करना हुआ तो आपको उस पर टैप करना है स्टार्ट करने के लिए। तो यहाँ पे शो किया जाएगा इस वर्कआउट को कितना टाइम हुआ है, किलो कैलोरी एनर्जी, आपका हार्ट रेट। और इसे पोस्ट करने के लिए स्वाइप कीजिए, रिज्यूम करने के लिए रिटर्न पे टैप कीजिए और इसे एंड करने के लिए एंड पे टैप कीजिए। अगर आप चाहते हो आपका वर्कआउट डेटा सेव हो तो आपको मिनिमम एक मिनट के लिए वर्कआउट करना है। इसके बाद है म्यूजिक प्लेयर, तो प्ले पे टैप कीजिए।
प्रीवियस, नेक्स्ट, वॉल्यूम को आप यहाँ से डाउन या अप कर सकते हो। जो म्यूजिक है प्ले हो रहा है आपके फोन में, अगर आप चाहते हो म्यूजिक प्ले हो मेरी वॉच में तो उसके लिए आपको जाना है होम पेज पे, स्वाइप राइट कीजिए और यहाँ पे मिलेगा आपको नीचे कॉल का बटन, आपको इस पे टैप करना है और यहाँ पे होगा मीडिया ऑडियो, आपको इसे ऑन करना है। इसके बाद अगर आप म्यूजिक को प्ले करोगे तो प्ले होगा वॉच में। इस वॉच में जो स्पीकर आउटपुट है काफी कम है, तो ज्यादा लाउड नहीं है स्पीकर। अगर आपकी वॉच में म्यूजिक का फीचर काम नहीं कर रहा है तो आपको जाना है अपने फोन में म्यूजिक ऐप को ओपन करना है, म्यूजिक को प्ले करना है। इसके बाद प्ले होगा म्यूजिक। आप अपने फोन में जो भी मीडिया प्ले करोगे जैसे कि म्यूजिक, वीडियो या यूट्यूब, तो उसका साउंड आपको मिलेगा आपके फोन में। लेकिन अगर आप चाहते हो जो साउंड है प्ले हो मेरी वॉच में, तो आपको फोन आइकन पर टैप करके मीडिया ऑडियो को ऑन रखना है। अगर ये ऑन है मतलब कि सभी मीडिया साउंड प्ले होगा वॉच में। अगर ये ऑफ है मतलब कि कोई भी मीडिया प्ले करोगे तो उसका साउंड प्ले होगा आपके फोन में। तो इसे कहते हैं स्प्लिट विंडो। इसे आप इस तरीके से कर सकते हैं एक्सेस। आपको होम पेज पे करना है स्वाइप राइट, तो ऊपर में है टाइम, डेट और यहाँ पे शो करेंगे पांच ऐप्स जो आपने रिसेंटली यूज किए हैं। आप इन्हें इस तरीके से ओपन कर सकते हो टैप करके। और यहाँ पे अभी का वेदर और ये है फोन फीचर जो हम देख चुके हैं। और अगर आपको इनमें से किसी भी शॉर्टकट को रिमूव करना हुआ तो प्लस के साइन पे टैप कीजिए और यहाँ पे होगा माइनस का साइन। आप माइनस के साइन पे टैप करके किसी भी शॉर्टकट को रिमूव कर सकते हो बड़ी आसानी से। अब बात करते हैं मेन मेनू की, तो आपको इस पे प्रेस करना है। यह है मेन मेनू। सबसे पहले है डायल, तो आप यहाँ पे किसी भी नंबर को डायल करके बड़ी आसानी से कॉल कर सकते हो। डायल पैड पे जो सिंबल्स है आप उनका भी यूज कर पाओगे, तो आपको उस नंबर पे लॉन्ग टैप करना है स्टार और हैश को ऐड करने के लिए इस तरीके से। यह है Contacts, तो आपने ऐप में जो भी दस Contacts ऐड किए यहाँ पे शो करेंगे। अगर आपको इनमें से किसी को भी कॉल करना हुआ तो आपको उस पर टैप करना है कॉल करने के लिए। और ये है कॉल रिकॉर्ड्स, मतलब कि आपकी कॉल हिस्ट्री, तो आपके जो पिछले दस कॉल्स है, रिसेंट दस कॉल्स यहाँ पे शो करेंगे टाइम के साथ। अगर आपको इनमें से किसी को भी कॉल करना हो तो आपको उस पर टैप करना है कॉल करने के लिए। हालांकि आप अपनी कॉल हिस्ट्री को यहाँ से क्लियर नहीं कर सकते। आगे है वॉइस असिस्टेंट, तो आपके फोन में अगर गूगल असिस्टेंट या सीरी है तो उसका यूज आप कर पाओगे। आपको टैप करना है, फिर से टैप करना है। Call railway inquiry,
Calling railway inquiry, mobile.
इसके बाद है एक्टिविटी डेटा जो हम देख चुके हैं। इसके बाद है वर्कआउट, ये भी हम देख चुके हैं। और ये है वर्कआउट रिकॉर्ड, मतलब कि अगर कोई भी वर्कआउट आप करोगे उसका डेटा आपको यहाँ पे शो करेगा। फिर ये है हार्ट रेट, स्लीप और एसपीओ को मेजर करने का ऑप्शन। मैसेज आप अपने यहाँ से रीड कर पाओगे, वेदर यहाँ से आप चेक कर पाओगे। ये है फीमेल हेल्थ, मतलब कि पीरियड ट्रैकर। तो अगर आपने इस ऐप में जेंडर में फीमेल क्या होगा चूज, तो आपको मिलेगा यहाँ पे पीरियड डेटा।
इसके आगे है स्टॉप वॉच, टाइमर और अलार्म। तो आप अपने जो अलार्म से यहाँ से ऐड कर पाओगे। प्लस के साइन पर टैप कीजिए, टाइम सेट कीजिए, our minute. A M P M करने के लिए बारह के बाद जाइए, बारह से पहले इस तरीके से आप ए एम पी एम को चेंज कर पाओगे। टिक पे टैप कीजिए। कौन से दिन के लिए आपको इस अलार्म को प्ले करना है तो आप उन दिन को चूज कर सकते हो। इस तरीके से टिक पे टैप कीजिए। इस तरीके से आप ऐड कर पाओगे मैक्सिमम एट अलार्म। इस तरीके से आप अलार्म को ऑन ऑफ कर पाओगे। टैप करके आप उसे चेंज भी कर पाओगे और उसे यहाँ से कर पाओगे डिलीट। जब भी अलार्म का टाइम आएगा तब आपको मिलेगा अलार्म का Reminder आपकी वॉच में वाइब्रेशन के साथ। इसके बाद है मेडिटेशन, मतलब कि ब्रीदिंग वर्कआउट। तो यहाँ पे प्ले कीजिए, टाइमर को सेट कीजिए। जैसे सर्कल छोटा होता है बड़ा होता है उस तरीके से आपको सांस लेनी है, छोड़नी है। ब्रीद इन मतलब सांस लेनी है और ब्रीद आउट मतलब सांस छोड़नी है। स्टॉप करने के लिए बैक जाइए। फिर है कैमरा। ये फीचर तभी काम करेगा जब आपके फोन में ऑन वेयर प्रो ऐप ओपन होगा। अगर ऐप ओपन नहीं है तो ये फीचर काम नहीं करेगा, आप देख सकते हो। इसीलिए आपको पहले ऑन वेयर प्रो ऐप को ओपन करना है। उसके बाद कैमरा पर टैप कीजिए, आपके फोन में ओपन होगा कैमरा। फिर आप टैप करके या चेक करके फोटोज को कर पाओगे क्लिक। ये है फाइंड माई फोन. तो आप इस ऑप्शन के जरिए अपने फोन को ढूंढ सकते हो। मान लो आपने अपने फोन को कहीं पर रख दिया है, आपको नहीं मिल रहा है, तो ऐसे में अगर आप इस पर टैप करोगे आपके फोन में रिंग बजेगी। अगर आपका फोन साइलेंट पे होता है फिर भी आपके फोन में रिंग बजेगी। आपको टैप करना है, प्ले पे टैप कीजिए। स्टॉप करने के लिए बैक जाइए। हालांकि ये फीचर तभी काम करेगा जब आपकी वॉच आपके फोन के साथ कनेक्टेड होगी। और लास्ट में है सेटिंग्स, जो हम पहले ही देख चुके हैं। दोस्तों तो ये था fireboltt rock smartwatch का फुल सेटअप गाइड। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।